जैहिन दोस्तों मेर नाम है अनन्द आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है तो जैसा कि बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर बताइए कि एरफोर्स का एक्जाम कब होगा होगा भी या नहीं होगा तो ये सभी को पता होगा कि इस समय जो देश का हालात है वो बहुत ही खराब हो चुका है क्योंकि पूरा वर्ड कोरोना वाइरस से जूज रहा है और भारत में भी ये अब तेजी से बढ़ने लगा है पहले क्या था कि धीरे धीरे कुरोना वाइरस भारत में अटैक कर रहा था अब इसके मामले जो कल से हैं वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है फेरेस थिरे में पहुंच चुका है तो देखिए आप सभी को पता होगा कि किस दिन का लॉकड़ाउन लगा गया गया और ये 14 अपरैल को लॉकड़ाउन खतम होगा और ये भी कहा जा रहा है कि इसका जो डेट है और बढ़ाया जा सकता है इसको त्री मन्त और बढ़ाया जा सकता है तो ये सारी चीज़े आप सभी को पता होगी और पूरे भारत का जो है अर्थविवास था किसी भी चीज़ की बात करें तो वो सारा सिस्टम खराब हो चुका और देखिए एरफोर्स का एक्जाम की बात करें तो एरफोर्स ने बताया था कि आपका जो एक्जाम का रिलेटड कोई भी अपडेट होगा वो अप्रेल लास्ट अप्रेल के वीक में बताया जाएगा अब देखिए ऐसा हालात है तो यहां पर यह भी सोच लो कि अभी कोई भी इसका अपडेट नहीं आएगा अगर इसके मामले थमते हैं और इसका रोग थम कर लिया गया तो उसके 15 दिन के बाद ही आपका एरफोर्स से रिलेटड कोई अपडेट आएगा और यह मान कर चलो अगर 21 दिन में इसका रोग थम किया गया तो आपका 15 माई तक 15 माई तक आपका air force related को ये update आएगा फिर आपका admit card लएगा 10-12 दिन में आने में फिर वही समझो कि मई लाष्ट मई मानलो की जून तक आपका exam होने की possibility है अगर 21 तक जो 21 दिन का lockdown लगाएगा उसमें समाप्त होता है तो नहीं otherwise अगर 3 month का lockdown लगता है तो आप समझ सकते हो 3 month फिर उसके पाद कहीं जाके इसका air force का exam होगा जैसा कि आप सभी को पता होगा सभी exam cancel कर दिये गया है यूपी बोर्ड के हो जह है पंजाब बोर्ड के हो जह है जो exam हो अभी अहले में नीट का भी exam cancel कर दिया गया है और यह सभी आपको पता होगा अब बस यही कहना चाहता हूँ आप घर पर हैं अपने परिबार के साथ रहें कोरोना वाइरस से बचे जितना आप बचाओगे उतना ही जल्दी exam करवाया जाएगा और घर पर हो तो अच्छे से तैयारी करते रहो आपके पास अथा टाइम है उसमें आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो और जो चीजे मैं पीड डालता हूं और देखता हूं परसेंटेज में बहुत जादा बच्चे अभी उनकी तैयारी कंप्लीट नहीं है तो जितने भी मैं चीके के कोश्चन करा रहा हूं या जो भी वीडियो डाल रहा हूं तो उसको अच्छे से तैयार किये रहोगे तब भी सेलेक्शन होने वाला प्रैक्टिस सेट करते रहो और जो भी अपडेट होगा वो यहां पर आपको अपडेट दिया जाएगा चैनल को सस्क्राइब कर सकते हो और टेली ग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है वहां से जाके आप हमारे चैनल से जूड़ सकते हो वहां पर डेली जीके का कोश्च डाल रहा हूं तो यही अपडेट है और कोई भी अपडेट आएगा तो यहां पर आपको पहले मिलेगा और सभी कुरोना वायरिस से बचे रहें जय हिन जय भारत